हेलो यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आपका Kavita's Kitchen में। और आज मैं लेकर आई हूँ हमेशा की तरह आपके लिए एक ऐसी यूज़फुल टिप जो आपको बहुत पसंद आने वाली है और आपके बहुत काम आएगी। ये कैसरोल में हम जब भी गरम गरम रोटियाँ बनाकर रखते हैं तो थोड़ी ही देर के बाद हम सबसे नीचे वाली जो रोटी है वो भाप के कारण ऐसे गीली गीली सी हो जाती है और जिसे खाना कोई पसंद भी नहीं करता है। हम चाहे कितना भी इसमें कपड़ा लगा लें, ये लास्ट वाली रोटी तो गीली हो ही जाती है। घर में कोई भी इस तरह का स्टैंड हो, अगर स्टैंड ना भी हो तो कोई बात नहीं, आप उसमें कटोरी रख सकते हैं। इस तरह से हम उसको कैसरोल में रख देंगे और ऊपर से ऐसे कपड़ा लगा देंगे। अब नीचे वाली रोटी गीली बिल्कुल नहीं होगी और रोटियां एकदम गर्म और फ्रेश रहेंगी। अब इसी के साथ एक समस्या और आती है कि जो रोटी रखने वाला कपड़ा है उसे धोना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो भी रोटियां हम इसमें रखते हैं वो सारा घी इस कपड़े में लग जाता है और कुछ अजीब तरह की इसमें स्मेल भी आनी शुरू हो जाती है। तो ये परेशानी तो लगभग सबके साथ ही होती है। इसके लिए कोई भी एक बर्तन ले लेंगे और उसमें हम डाल देंगे शैम्पू। शैम्पू आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। इसके बाद हम इसमें डालेंगे गर्म पानी। पानी काफ़ी अच्छा गर्म होना चाहिए। जो रोटी वाला कपड़ा है जिसमें घी लगा हुआ था और स्मेल आ रही थी, उस कपड़े को हम इसमें अच्छी तरह से डिप कर देंगे। देखिए ध्यान रखिए क्योंकि पानी काफ़ी गर्म है तो आप सीधा डायरेक्ट उसमें हाथ ना डालें, उसको कुछ इस तरह से उसमें डिप कर दीजिए और लगभग दो तीन मिनट के लिए इसको इसमें ही भीगने के लिए छोड़ दीजिए। देखिए दो तीन मिनट होने के बाद हम इसे अच्छे से मसल मसल कर धो लेंगे और फिर इसके बाद हम इसे साफ़ पानी से निकाल लेंगे। इसके बाद इसे हम धूप में सुखा देंगे तो हम देखेंगे कि कपड़ा एकदम साफ़ हो जाएगा और इसकी स्मेल भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में। जय।